आज मुरादावाद के नवापुरा के गुडिया बाग में हुवा बड़ा हास्सा अचानक मतान की छत गिन्ने से दो बच्चों की मोगे पर हुई मुख्टिक लाइब डिश्टिक न्यूस से इनाम हुलक के साथ मनो सेनी की रिपोर्ट मुरादावाद आज मुरादावाद में थाना नाकफनी छेतर के गुडिया बाग में उस समय हरकम मच गया जब देर रात त्री बारिस के कारण कच्चे मकान की छट गिर गई जिसमें नीचे सो रहे परिवार के साथ लोग दब गए जिसमें पांच लोग गंबीर रुप से घायल हो गए और दो बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई सूचने मिलते ही प्रिसासन के लोग मौके पर पहुंचे जिनोंने घायलों को उच्चार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया जहां मौके पर पहुंचे इकराम कुरेशी ने परिवार को प्रिसासन द्वारत 24 गंटे में सायता का द झाल झाल प्रहुटे कि अपरादा देले हैं आप दो को अपना प्रहुटेजाक। झाल प्याख वाल कि लोग एफ आई यार को नहीं करानी चाहरें पी एम की वज़ा से यह यहां दवाप्पुरा में गुर्या वाग है एक जगा कि अहां तो बच्चे मर गए बाकी जख्वी है उस्पिटल में है अजो तो इसमें मदद तो साइता तो करवाएंगे आप शेशील से अजमीन तो इसी की खुट की है यहां जमीन खुट कि अजय को नहीं नदिवदी में नहीं है बिल्कुल अलग है धनियाबादी में है जारे किसमत खराब की है कि अजय को अजय कर आप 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 इसमें करवाईए वद इसमें बढ़िया कर गर्यां कर नहीं पूरी पूरी भीड़ सुन रही हैंड फिरी पर बात कर्राव पूरा महला इकट्टा है आपकी आवाज ये सब सुन रहे हैं दीम साहब की आवाज इतनी कमजोर नहीं है कि नहीं सुन पाएं हैंड फिरी पे पूरी भीड में बात कर रहा हूँ पूरा में बात की है आप लोगों के सामने डीम साहब ने आशवासं दिया है कि 24 गंटे के अंदर अंदर मरनेवालों को भी साहता मिलेगी माज़ा मिलेगा और मकान पूरा सरकार की तरफ से पिर्शाशन की तरफ से 24 गंटे के अंदर-अंदर मकान बहुत बुक्ता करके बना कर देंगे डी-म साहब और मैं आपको आश्वासन दे रहा हूं आपका विधायक गूंगा और बहरा नहीं है मैंने मैंने अपनी टेंच छोड़ दी चार बज़े वा हूंगा आपके सामने डी-म साहब से हैंट-फिरी पर बात कर ली डी-म साहब ने आश्वासन दे दिया मकान भी सरकार बना कर देगी और बच्चों को माहदब जिसे की पुरे भारत में बारिस से आधान जूज राय और मुरब कैसे ऐसी भी शहर हैं जहां पर अब भी जरद अधर मकान है तो उन लोगों को मकानों में तहड़ जाना चाहिए उनको वहां ते हटा कर कही और विवस्ता करनी चाहिए अपनी और मकानों की जो कंडी से ने उसमें हम सरकार से लड़ाई लड़के उनके मकान को बनवाए